संगम नगरी प्रयाग राज में तंबूओ की नगरी बसनी सुरू हो गई है पॉसपुर्णिमा से एक मा के कलपवास सुरू हो जाएंगे ऐसे में जैसे जैसे माग मेला 2020 अपने सुरुवात की ओर बढ़ रहा है वैसे वैसे प्रसासन अपनी तयारियों को अंतिम रूप दे रहा है इसी के मद्दे नजर मेला बसाने के तयारियों को अंतिम रूप देने के लिए मेला अधिकारी रजनीश कुमार और जिला अधिकारी भानुचंद्र को स्वामी ने मेला छेत्र का निरक्षण किया तथा मेला के कारियों में हो रहे बिलंग को लेकर काफी चिंता चताई तथा संबंधित विभाग के अधिकारियों को फटकार लगाए यदि 10 दिसंबर तक सभी कारे को 70% तक पूरे नहीं होते तो उनके विरुद कारे वाही की जाएगी 12 तारिक से सभी अखाडों वह संस्ताव को भूमी का आवंटन करना शुरू कर दिया जाएगा अधा उससे पहले जमीन समतल करना दल्दरी जमीन को सुखा कर इस्तमाल के लायक तयार करना सभी मारगों में चकर प्लेट बिछा के तयार कर देना पाल्टुन पुलो का निर्मानक वह पूर संगम छेत्र में हर 200 मीटर पर कम से कम तीन सो चाले वाली गाडिया दस कपड़े बदलने के लिए खेराओ तथा अनसुधाएं जैसे जल की तोटी वह अनसुधाएं मौजूद होनी चाहिए क्योंकि इस बार गंगा नदी ने अपना मार्क परिवर्थित कर दिया है और संगम छेत्र को और नजदिक कर दिया गया है इसलिए गहरे स्थानों को पता लगाकर वहां सूचना पट्टी लगाना तटो पर घेराबंदी आधी वविस्ता करना 15 दिसंबर से 20 दिसंबर के मदे हो जाना चाहिए आप सभी लोग जैसा की आउगत होगे कि कुम्ब के बाद का ये माग मेला है तो लोगों की अपेक्षा है इस मेले को ले करके काफी बढ़ी हुई है उसके गार्डिंग हम लोगों ने माकूल इंतजामात कर लिये हैं पूरा हर विभाग एकदम कमर कस चुका है अपने पू और के पूल और चकड़ बिछाने का काम होता है उसको काफी हत्ता कंप्लीट कर लिया है फिपे के फूल इनके लगभाग दो एक तो चल चुका है एक अगदम चालों इस्तिती में होने वाला है बाकी थीन फूलों पर भी उनका काम लगभा लगब कंप्लीट होने वाला है विखा गुआ लाएं है लगवक सभी सेक्टर्स में आपको चकट प्लेट बिछा हुआ दिखेगा बिजली विभाग ने भी अपने लबक सभी सेक्टर्स में अपनी पहुँच बना ली है हर सेक्टर्स में उनके पोल गड़ चुके हैं और वाइरिंग का काम उनके द्वारा किया जा रहा है जल निकम के द्वारा जो पेजल के लिए पाइपलाइन विछाने का काम होता है वह भी काफी तेजी के साथ चल रहा है लगवक सफी सेक्टर्स में उनके द्वारा पाइपलाइन विछा दे गई है टेबिल्स बनाए जाने के काम उनको जो करना है आस्था टेबिल्स बनाते हैं उस पर भी वो काम चालू कर देए हैं उन्होंने मुख्चिक साधिकारी प्रयागराज को भी दिसा निर्देश पारित करते हुए कहा कि सभी सेक्टरों में प्रास्टमिक स्वास्थ केंद्र दो केंद्री अस्पताल वो आकास्मिक स्वास्थ ववस्था भी 20 दिसम्बर तक चालू हो जाने चाहिए इस बार माग मेले में एयर एम्बूलेंस की ववस्था नहीं होगी इसलिए जल एम्बूलेंस तथा 108-112 जैसी एम्बूलेंस सुविधाओं का अपने निर्धारित समय पर ववस्थित हो जाना निश्चित किया जाना चाहिए स्वास्त विभाग ने अपना हॉस्पिटल्स बनाने का काम स्टार्ट कर दिया है फ्लड वालों का भी काम स्टार्ट हो चुका है आप देख रहे होंगे कि मेला प्रिशाशन के द्वारा जो लेबिलिंग और वो कराई जाती है वो भी काफी हद तक सेवेंटी परसेंट से सदी कराई जा चुकी हैं हम लोग पूरी तरीके से कमर कजश के हैं बारा तार Cont veins Caso का जमी आवंटन का का बहुरे हम लोग करने जा Tes